कहते हैं शिक्षक भगवान समान होते हैं लेकिन क्या हो जब शिक्षक ही हैवान बनने पर उतर आए कुछ ऐसा ही हुआ यूपी के कानपूर में जहां नीट परीक्षा की तयारी कर रही एक छात्रा के साथ बलादकार की घटना सामने आई है और ये किसी और ने नहीं बलकि द इकल प्रवेश परीक्षा नीट की तयारी कर रही थी इसके लिए वो हॉस्टल में रह रही थी वहीं छात्रा का आरोप है कि साल 2022 में उसके कोचिंग टीचर साहिल सिद्धीकी ने पढ़ाने के दौरान नशीला पदार्थ पिला कर पहले तो उसको नशे का आदी बनाया इस इसके बाद उसके साथ रेप की घटना को अंजाम दिया सिर्फ साहिल ही नहीं उसके एक और शिक्षक दोस्त ने इस लड़की का बलातकार किया छात्रा करनोज की रहने वाली थी और छात्रा का आरोप है कि नीट की तयारी के लिए वो कानपूर में कोचिंग के लिए आई थी यहां साहिल ने एक दिन उसे बद्बे पार्टी के बहाने 2022 में अपने फ्लाट पर बुलाया वहाँ पर कोई और बच्चा नहीं था वहाँ पर साहिल ने उसे नशीला पदार्थ पिला कर उसके साथ रेप किया और उसके बाद उसका वीडियो बना लिया इसके बाद उस साथ ऐसा कर चुका था। लड़की ने जब वापस अपने घर जाने की बात कही तो साहिल ने उसे घर भी नहीं जाने दिया। इसके बाद एक बार छात्रा ने त्योहार का बहाना बना कर घर का रुख किया और अपनी माँ को सारी बात बता दी। हालांकि इस पूरे वाकिये के बाद छात्रा डिप्रेशन में आ गई और उसके बाद छात्रा की तबियत भी खराब होने लगी। इलाज के दौरान छात्रा को पता चला कि किसी और के साथ भी साहिल सिधीकी ने इसी तरह का कांट किया है। तो छात्रा ने ठीक होने पर हिम्मत बांधी और फिर पुलिस में आरोपी की कम्प्रेंग दर्च करवा दी। कुछ कहना है वो सुनिये। कानपुर से रंजै सिंग के रेपोर्ट यूपी तक। कि कि रेपोर्च कर दो दो करेंगे पर हिम्मत रिस्ट्रा यूपी तक। खुलिस में आरोपी तक।